हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल M.a rasoiz में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही सिंपल नाश्ते की रेसिपी, जो हम सिर्फ दो आलू और कुछ घर की चीज़ों से ही बना के हम तैयार करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए हम बनाना शुरू कर लेते हैं। हमें बनाने के लिए जी मैंने लिया है दो कच्चे आलू लिए हैं। तो आलूओं को हमें क्या करना है, पहले हमें आलू को अच्छे से हमें छील लेना है और छील के हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। आलू को मैंने छील कर वॉश कर लिया है। अब हमें आलू को क्या करना है, ऐसे किस लेना है। हमें इसके लंबे लंबे लच्छे से हमें किसना है। तो हमें मीडियम वाले से हमें किसना है, ना हमें ज़्यादा पतले ना ज़्यादा मोटा हमें किसना है। इस तरीके से आलू को हमें किस लेना है। अब आलू को हमें लेना है एक बाउल में और बाउल में हमें लेकर ऐसे अच्छे से दो से तीन बार हमें अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि जो आलू में स्टार्च वगैरह निकलता है तो वो सारा अच्छे से साफ़ हो जाए। तो आलू को मैंने बाउल में निकाल लिया है। अब पानी ऐड करेंगे। तो पानी ऐड करने के बाद हमें दो से तीन बार अच्छे से हमें धुल लेना है आलू को। तो आप देख सकते हैं जैसे हम धुलेंगे तो इसमें स्टार्च है, सारा गंदा पानी है वो अच्छे से साफ़ हो जाता है। आलू को मैंने दो से तीन बार धुल लिया है। तो इसमें हमें पानी हमें और ऐड कर लेना है ताकि हमारा जो आलू है वो काला नहीं पड़े। हमें पानी इतना ऐड करना है कि हमारा जो आलू है वो अच्छे से डूब जाए, इतना पानी हमें ऐड करना है। तो इसे हम साइड में रख देते हैं पानी को ऐड करके। अब जी गैस पे रखी है मैंने कढ़ाई। कढ़ाई में हमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल ऐड करना है। ऑयल हमें ज़्यादा ऐड नहीं करना, बस थोड़ा सा ही ऑयल हमें ऐड कर लेना है। तो जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म होगा तो हमें अच्छे से हमें गर्म करना है ऑयल को। जैसे अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमें ऐड करना है जी सौंफ एक चम्मच। सौंफ को हल्का सा हम इन्हें फ्राई होने देते हैं। और साथ ही में तीन से चार ली है मैंने जी हरी मिर्च जी ऐड कर लेते हैं। हरी मिर्च आप अपने कम हिसाब अपने हिसाब से कर लें, कम ज़्यादा। और साथ ही में हम ऐड करेंगे जी दो चम्मच तिल। तिल से क्या है, जो नाश्ते का टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। तो इन्हें क्या करना है, हमें हल्का सा हमें रोस्ट कर लेना है ताकि जो तिल है हमारी इसका कच्चापन भी चला जाए और अच्छे से सिक भी जाए। तो हमें तिल को अच्छे से हल्का सा कलर चेंज आने तक हमें सेंक लेना है। तिल में है जो बढ़िया से अच्छे सा कलर आ गया है तो इतना ही हमें सेंकना है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। हमें लगभग दो गिलास के करीब पानी ऐड करना है। तो पानी को मैंने ऐड कर दिया है। तो बढ़िया से अच्छे से उबाल आने देना है। अब हम डालेंगे एक चम्मच डालना है हमें नमक को, आधी चम्मच डालना है हमें चिली फ्लेक्स। आप चिली फ्लेक्स की जगह आप मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और बढ़िया से अब अच्छे से हमें उबाल आने देना है।
जैसे उबाल आना शुरू हो जाएगा तो हमने जो आलू किसके रखा है उसका हमें सारा पानी इस तरह हमें निकाल लेना, निचोड़ लेना है आलू को। वो आलू को हमें ऐड कर लेना है। तो आलू को बढ़िया से अच्छे से मिला लेते हैं पानी के साथ। अब एक उबाल अच्छे से आने देते हैं। आलू को डालने के बाद भी देख सकते हैं अच्छे से उबाल आ गया है। तो आलू को हमें अच्छे से एक बार अच्छे से उबाल आएगा। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी सूजी ऐड करनी है। सूजी हमें बारीक वाली ही ऐड करनी है। तो सूजी को हमें अच्छे से मिला लेना है ताकि लम्स ना पड़े। तो आप इस टाइम पे आप गैस की फ्लेम को है वो स्लो कर लें ताकि लम्स ना पड़े वो अच्छे से हमें मिला लेना है। हमें अच्छे से चलाते हुए मिलाना है ताकि इसमें एक भी लम्स ना आए। क्या है कभी कभार अगर गैस की फ्लेम को हम तेज़ रखते हैं और इस तरीके से कोई भी नाश्ता बनाते हैं तो लम्स आ जाते हैं। तो हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रख लेना है और अच्छे से हमें मिला लेना है ताकि एक भी लम्स ना पड़े। हम बढ़िया से अच्छे से हमें मिला लेते हैं। आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिला लिया है, एक भी लम्स नहीं पड़ा है हमारी सूजी में। अब इसमें हमें ऐड करना है हरा धनिया ऐड करना है। हरा धनिया को ऐड करने के बाद इसे हमें अच्छे से चलाते हुए पकाना है ताकि अच्छे से डो के फॉर्म में आ जाए। आप गैस की फ्लेम को हाई भी इस टाइम पे कर सकते हैं। बस दो से ढाई मिनट लगेंगे। हमारा जो नाश्ते का जो बैटर है जो बन के है सो डो तैयार हो जाता है। देख सकते हैं अभी ढीला है तो थोड़ा सा भी चलाएँगे तो बिल्कुल से सूखा सूखा सा इकट्ठा होने लगेगा। देखिए दो मिनट लगे हैं मुझे और देखिए दो डो के फॉर्म में आ गया है तो हम गैस की फ्लेम को हम कर देते हैं बंद। और एक हम बर्तन में निकाल लेना है हमें। तो एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है, वैसे हमें हल्का ठंडा होने देना है ताकि हम आराम से छू सकें। इतना हमें ठंडा करना है, ज़्यादा ठंडा नहीं हमें करना है। हल्का गुनगुने में ही हम नाश्ते का हम सेप देंगे। देखिए हल्का सा गुनगुना सा ही है। अब इसमें हमें क्या करना है, थोड़ा सा हमें डो को उठाना है इस तरीके से, जिस तरीके से नींबू होता है उस तरीके से नींबू से थोड़ा सा बड़ा ही हमें हमें बॉल से इस तरीके से बना लेनी है। बस हल्का सा हम चपटा करेंगे और फिंगर हमें इस तरीके से होल कर देना है दोनों साइड से। बस इस तरीके से हमें नाश्ते का हमें शेप दे देना है। तो इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को हम बना लेते हैं। देखिए मैंने सारे नाश्ते को मैंने बना के तैयार कर लिया है। तो आप इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हो। आपको जब मन जितना पड़े खाने का उतना आप निकालिएगा और आराम से फ्राई करिएगा और खाइएगा तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने नाश्ते को बना के हमने तैयार कर लिया है। और जो गैस पे रखा है, वाल रखा है गर्म होने के लिए, वाल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं।
हमें इस नाश्ते को सेंकने के लिए हमें वाल को अच्छे से गर्म करना है ताकि अच्छे से वाल हमारा गर्म होगा तभी हम इस नाश्ते को हम ऐड करेंगे। अगर मीडियम वाल रहा, गर्म रहा तो आप जो वाल क्या है कभी कभार वाल भी सोख लेता है तो हमें वाल को अच्छे से गर्म कर लेना है, तभी हमें नाश्ते को हमें छोड़ना है। तो बढ़िया से हमें ऐसे हम एक से डेढ़ मिनट तक हमें बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। आप देख सकते हैं मैंने नाश्ते को ऐड कर दिया है। जैसे जैसे ये सेकना शुरू होंगे तो ये ऊपर ऊपर ये तैरना शुरू होंगे तो हमें अच्छे सा कलर आने तक हमें इन्हें सेकना है। आप देख सकते हैं ये सेकना शुरू हो गया है तो जो ऊपर हमारा जो नाश्ता है ऊपर आना शुरू हो गया, तैरना शुरू हो गया है तो बढ़िया से हमें सेकना है। उलटते पुलटते हुए हम बढ़िया से अच्छे से सेक लेते हैं। देखिए बढ़िया सा कलर आ गया तो हमारा नाश्ता है वो सेक के तैयार हो गया है। तब इस नाश्ते को हमें लेना है, निकाल लेना है। बहुत ही कम समय में, बस दस मिनट से ज़्यादा समय भी नहीं लगता है और जो हमारा जो नाश्ता है बिना ताम झाम के बन के तैयार हो जाता है। तो इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को हमें सेंक लेना है। जी नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही लाजवाब होता है तो इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा। इसे हरी चटनी या रेड चटनी के साथ ज़रूर सर्व करें। आपके घर में सबको पसंद आएगा तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करके कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँ कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो ज़रा सा ही पसंद आया हो तो दोस्तों और फैमिली वालों के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही लाजवाब हमारा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो चलिए मिलते इसी तरह के एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।